Hello everyone, welcome you all to Indira Securities YouTube channel and myself Manish Salvi. और हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो रिसेंटली आईपीओ आया है जिसका ओपन डेट थर्ड ऑफ जुलाई था और जो कि ओपन हो चुका है, इसके बारे में, जो कि बंसल वायर इंडस्ट्री लिमिटेड है, जो कि अपनी subsidiaries Bansal power and steel के साथ ऑपरेट होती है। इस कंपनी की अगर मैं बात करूँ तो कंपनी जो है कई सालों से इस particular second level of steel productions and wire productions में इन्वॉल्व है और यहाँ पर कंपनी के लगभग लगभग 3000 एस के यूज जिसके थ्रू ये मैन्युफैक्चरिंग एंड मार्केटिंग का ऑपरेशंस रन करती है। और कंपनी की अगर यूनिट्स की बात करें तो ये जो कंपनी है अपने प्रोडक्ट को various countries up to 50 countries में अपने प्रोडक्ट को सप्लाई करती है। साथ ही इस कंपनी के जो है 14 रिप्रेजेंटेटिव्स हैं जो कि लगभग लगभग कई कंट्रीज में अपने प्रोडक्ट्स को सप्लाई करने में हेल्प करते हैं। अब मैं कंपनी के प्रोडक्ट्स की बात करूं तो कंपनी जो है high carbon steel wires, mild carbon steel wires और स्टेनलेस स्टील वायर्स का प्रोडक्शन करती है और अपनी एस के यूज के थ्रू ये अपने मैन्युफैक्चरिंग एंड मार्केटिंग को ऑपरेट करती है। अब आईपीओ डिटेल्स की बात करें फ्रेंड्स तो आईपीओ जो है थर्ड ऑफ जुलाई को ओपन हो चुका है और फिफ्थ ऑफ जुलाई को ये क्लोज होने वाला है। साथ ही इसकी जो लिस्टिंग है वो टेंथ ऑफ जुलाई को होगी। अब आईपीओ का जो साइज है जिसके थ्रू कंपनी पैसा कलेक्ट करने वाली है वो है 745 करोड़ रुपीस का कलेक्शन यहाँ पे कंपनी करेगी पब्लिक से और इसमें जो प्राइस बैंड दिया गया है वो 243 से लेके 256 का दिया गया है। मतलब इसके बीच में आप आईपीओ अप्लाई कर सकते हो। यस, आप बिड एट कट ऑफ भी अप्लाई कर सकते हो। बिड एट कट ऑफ क्या होता है ये जानने के लिए Indira Securities के यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको डिटेल आगे मिलती रहेगी फ्रेंड्स। अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि इस आईपीओ को आप अप्लाई करें या ना करें, वो कौन से की 9 पॉइंट्स है जिनको आपको हमेशा देखना होता है किसी भी आईपीओ को सिलेक्ट करने से पहले या रिजेक्ट करने से पहले। तो आइए परफॉर्मेंस की बात करते हैं। तो परफॉर्मेंस में सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर आता है कि जो आईपीओ फ्रेश ऑफर है या फिर ऑफर फॉर सेल है। तो यहाँ पे मैं बता दूं आपको कि ये जो आईपीओ है कंप्लीट फ्रेश ऑफर है फ्रेंड्स। मतलब ये 745 करोड़ रुपीस है, ये पूरा का पूरा पैसा कंपनी के एक्सपांशन में या कंपनी के यूटिलाइजेशन में जाने वाला है। अगर ये ऑफर फॉर सेल होता तो कहीं ना कहीं प्रमोटर एग्जिट लेते हुए नजर आते, बट यहाँ पर ये जो पैसा है फ्रेश ऑफर है। तो पहला ग्रीन फ्लैग मुझे यहाँ नजर आता है इस आईपीओ में कि ये फ्रेश ऑफर है। अब फ्रेंड इसका जो सेकेंड पार्ट है वो है फाइनेंशियल डेटा या फाइनेंशियल परफॉर्मेंस, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी आईपीओ के सिलेक्शन में या रिजेक्शन में। अब कंपनी का प्रॉफिटेबल होना लास्ट 3 इयर्स में बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पर कंपनी प्रॉफिटेबल तो नजर आती है, बट इसका जो रेवेन्यू ग्रोथ है वो उतना नहीं है जितना कि इसकी अदर फाइनेंशियल्स बताते हैं। यहाँ पे जो असेट की बात करें तो असेट जो है 33.8% की growth on a CAGR basis दे रहा है लास्ट 2 इयर्स में। वहीं मैं बात करूं रेवेन्यूज की तो रेवेन्यू 5.86 का ग्रोथ है, जो कि थोड़ा सा कम नजर आता है मुझे। यहाँ पर सेल्स ग्रोथ में हमेशा जो नंबर मैं जब भी देखता हूं तो मुझे सेल्स ग्रोथ जो है 15% या उससे थोड़ा सा अबव चाहिए होती है। तो यहाँ पे थोड़ा सा एक नेगेटिविटी यहाँ पर नजर आ रही है फ्रेंड्स। अभी प्रॉफिट्स आफ्टर टैक्स मतलब नेट प्रॉफिट की बात करूं तो वो 17.28% से बढ़ रहा है, ये भी it is optimum and which is as per standard है। वहीं अगर नेटवर्थ की बात करें तो इसकी जो नेटवर्थ है लगातार लास्ट थ्री इयर्स में या टू इयर्स के डेटा में 37.28 के सीएजीआर से बढ़ रही है। साथ ही अगर रिजर्व्स एंड सरप्लस की बात करें तो वो भी 30% के सीएजीआर से बढ़ रहे हैं। और अगेंस्ट टू दैट सबसे बड़ी बात यहाँ कि इसकी नेटवर्थ जिस जिस रेट से बढ़ रही है या इसकी असेट जिस रेट से बढ़ रही है उससे कम रेट से इनका बोरोविंग्स बढ़ रहा है फ्रेंड्स, जो कि लगभग लगभग 28% से बढ़ रहा है। सो यहाँ पर इस पॉइंट को देखो तो थोड़ा बेटर नजर आती है company on the financials. Only एक थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम है जो कि सेल्स ग्रोथ, जो कि थोड़ा आ, उतना नहीं है जितना मुझे एक्सपेक्टेड होना चाहिए, बिकॉज डबल डिजिट में होगा तो ये बेटर होगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पे जो नेक्स्ट की एलिमेंट है प्रमोटर का होल्डिंग। जब भी मैं किसी आईपीओ को सिलेक्ट करता हूँ तो मुझे चाहिए होता है प्रमोटर अपना स्टेक बेच के बाहर नहीं होता हो, यहाँ तो फ्रेश आईपीओ है, so it is fresh issue है। तो इस फ्रेश इशू में प्रमोटर का जो होल्डिंग है प्री प्री आईपीओ जो होल्डिंग है वो 95% के आसपास है एंड पोस्ट आईपीओ जो होल्डिंग्स है लगभग लगभग 75% के आसपास आ रहा है, जो कि मेरे थ्रेशोल्ड लेवल 67% से ज्यादा ही है। तो यहाँ पर एक और ग्रीन फ्लैग मुझे मिल जाता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट यहाँ पर बात करो आरओई एंड आरओसी की, तो आरओई रिटर्न ऑन इक्विटी मतलब प्रमोटर ने जो पैसा लगाया था या जो शेयर होल्डर का जो पैसा है उस पर कंपनी कितना रिटर्न जनरेट करेगी। अगर ये जनरली 15% से ज्यादा हो या थोड़ा डबल डिजिट में हो तो इट्स वेल एंड गुड। अभी यहाँ पर देखें तो इसका 21.19% का आरओई नजर आता है। नेक्स्ट इज आरओसी, जो कि अगेन जो भी कंपनी डेट में होती है तो उसका आरओसी बहुत इंपॉर्टेंट होता है देखना ही। तो आरओसी की बात करूं तो यहाँ पे 18.46% का आरओसी, अगेन ये भी डबल डिजिट में, तो यहाँ पर ये नंबर्स भी पॉजिटिव मुझे नजर आते हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं debt to equity, debt to equity का जो नंबर्स होता है यहाँ पर अगर देखो तो यहाँ पर 1.48 का डेट टू इक्विटी आ रहा है, मतलब जितना भी इक्विटी खुद से लगाया प्रमोटर ने उसका 1.48 ज्यादा डेट इन्होंने ले रखा है। हालांकि ये जो फंड यहाँ यूटिलाइज करने वाले हैं या ये, ये जो आईपीओ लेकर आने वाले हैं, इस फंड का यूटिलाइजेशन ये डेट रीपेमेंट में करेंगे, तो आईपीओ के बाद पोस्ट आईपीओ ये जो डेट टू इक्विटी है रिड्यूस हो जाएगा। सो समवेयर इंडस्ट्री स्टैंडर्ड की बात करूं तो जो डेट टू इक्विटी इस इंडस्ट्री का है, स्टील एंड पावर से रिलेटेड हो या वायर से रिलेटेड कंपनीज हो, उसका डेट टू इक्विटी होता है 1 पॉइंट से ज्यादा, मतलब 1 से ज्यादा डेट टू इक्विटी होता ही है एज पर इंडस्ट्री स्टैंडर्ड इनका डेट टू इक्विटी नजर आता है। नेक्स्ट अगर मैं बात करता हूँ सेक्टर परफॉर्मेंस की, तो ओवरऑल अगर सेक्टर की बात करें तो यहाँ पर अदर अदर कंपनी जो कि सेक्टर में इन्वॉल्व है, लेट से इन कंपनीज की अगर मैं बात करूँ तो global Rajratan global wires, DP wires, bed Mutha industries, ये कंपनीज की परफॉर्मेंस लगातार अच्छी देखने को मिल रही है। साथ ही जब इंडस्ट्रियल टेलविंड हो तो कंपनी का परफॉर्मेंस ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है। तो ओवरऑल अगर सेक्टर वाइज देखें तो थोड़ा बेटर परफॉर्म करती नजर आ रही है पूरी इंडस्ट्रीज की कंपनी। अब नेक्स्ट एलिमेंट पीई रेशियो की बात करूं तो पीई रेशियो जो यहाँ पर है 40 है, जो कि स्टैंडर्ड इंडस्ट्री स्टैंडर्ड्स के साथ साथ है। मतलब जो मैंने एग्जांपल अभी लिया था इंडस्ट्री की कंपनीज का, लेट से Rajratan global wires and DP wires, इनके जो पीई रेशियो है वो 41.7, 18.9 एंड 35.4 है, जो कि स्टैंडर्ड इंडस्ट्री के एट पार नजर आ रहा है इनका पी रेशियो। एंड हालांकि कंपनी का जो पी रेशो है उतना हम इफेक्टिवली ऑब्जर्व नहीं करते, बट जब कंपनी का इवैल्यूएशन करना हो, आईपीओ का डिसीजन लेना हो, तो कहीं ना कहीं हम पी रेशो पे थोड़ा इफेक्ट, थोड़ा सा हम लोग फोकस करते हैं फ्रेंड्स। अब last but not the least, company जो है gmp, जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है, हालांकि इसको देखकर हम डिसीजन नहीं ले रहे हैं और आपको भी इसको देखकर डिसीजन नहीं लेना चाहिए। हमेशा आपको पूरे फाइनेंशियल्स को स्टडी करना चाहिए बिफोर अप्लाइंग एनी आईपीओ। तो इसका जो gmp है वो 25% या 23% की रेंज में 2 या 3 दिनों से हॉवर कर रहा है। सो इसी रेंज में ये अगर रहता है तो आपको हो सकता है लिस्टिंग गेन 25% के आसपास का या 33% के आसपास का हो सकता है friends. But at the end अब यहाँ पर केवल gmp देखकर आप प्लीज कोई डिसीजन मत लीजिए, क्योंकि gmp आपके फ्यूचर प्लान्स या फ्यूचर ग्रोथ को नहीं बताता। आपको जो भी डिसीजन लेता, लेना होता है इसके कंपनी के फाइनेंशियल्स, प्रमोटर्स, होल्डिंग्स, बहुत सारी चीज़ों को इन्वॉल्व करके लेना होता है। So please try to evaluate everything. हालांकि मैंने आपको बहुत कुछ बता दिया है, आपका जो भी डिसीजन होगा आप उस डिसीजन में और ज़्यादा इफेक्टिवली बेटर डिसीजन मेकिंग हो सकता है after watching this video friends. After this particular whole discussion मुझे ऐसा लगता है कि आईपीओ तो बेटर है, बट फाइनल डिसीजन आपका होगा फ्रेंड्स, क्योंकि मैं यहाँ पर केवल आपके लिए एक एजुकेशन कंटेंट लाया हूँ जिसकी हेल्प से आप डिसीजन मेकिंग में आप बेटर हो सकते हैं। वेदर आप इन्वेस्टमेंट के लिए जाना चाहते हैं इस आईपीओ में, वेदर आप लिस्टिंग गेन के लिए जाना चाहते हैं, और अगर आपको आईपीओ अलॉट नहीं होता है तो क्या आप लिस्टिंग के बाद बाय करेंगे, इसका इंफॉर्मेशन प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन दिख रहा है उसको जरूर प्रेस करें ताकि अगला वीडियो अगर हमारा आए तो उसके बारे में आपको तुरंत डिटेल मिल जाए। Thank you very much friends.